तो मैं आज आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ मेरी फर्स्ट यूनो फाइफ हेंगिंग प्लांट्स जो मेरी बहुत फेवरिट है तो यह जो फर्स्ट बाला है यह है डिस्कीटिया मिलियन हार्ट्स और यह बहुत ब्यूटिफुल प्लांट है आप देख सकते हैं यह ज इसकी जो लिफ्स की पैटर्न है यह बहुत ब्यूटिफुल है यह हार्ट्स से होते हैं इसलिए इसकी नाम जिसकी जिया मिलियन हार्ट्स है और इसकी लिफ्स की जो पैटर्न है जिस तरसे यह ऐसे ऐसे होते है न एक एक शोर के एक एक शोर के एक यह बहुत मेरे लगा आया सकते हैं आप इसकी पेटरन देख सकते हैं बहुत ब्युटीफुल है और में यह बहुत दिन और यह मेरी फर्स्ट प्लांट है जो मैं बहुत पसंद करती हूँ सेकंड जो है यह है डिस्किट्रिया ओयें था यह आप लोगों को यह पता होगा अगर आप लोगों ने मेरी पहले भी फीडियो देखी होगी तो मैंने इसकी प्रोपागेशन केर बहुत सारे बताया है तो यह जो है यह मेरी होल इमने ओल टाइम फेवरेट प्लांट है यह बहुत ब्यूटिफुल प्लांट है बहुत ब्यूटिफुल दिखने में बहुत सुन्दर है इसमें यह वेरिगेटेट है लेकिन किसी किसी स्टेम में वेरिगेशन नहीं है लिफ की वो लाइटिंग के इंप्लांट के लिए perfect है बहुत सुंदर है रिसकीक्ट यैस मुझे तो बहुत पसंद है दिसकीक्टियस 3rd one is मेरे Monstera Monstera addon sonai Monstera addon sonai जो भी आप बॉल सकते हैं बहुत सुन्दर है Monsteras are very beautiful और यह जो addon sonai है उसकी lift की pattern आप देख सकते है है क्योंकि यह आसकल high demand बाली plant है सब लोग इस plant को चाहते है मैं तो बहुत साथी थी पहले से ही और ये plant मुझे बहुत पसंद है और ये hanging के लिए perfect है आप इसको climbing भी कर सकते है climb barkeeter भी रख सकते है most stick देखे इसको propagation करना भी बहुत इजी होता है आराम से इसकी stem cutting से या फिर soil में ये बहुत अच्छे से grow कर जाते है और आप देख सकते हैं ये मेरी जो है ये बहुत healthy plant है और fourth one जो है ये है enjoy pathos ये भी मेरी favorite है मेरे पास बहुत सारे pathos है ये marvel queen pathos manzula pathos बहुत सारे pathos है और ये भी favorite है इसी नहीं कि ये बहुत ज़दा favorite है ये भी मेरी favorite है तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है और ये जो plant है ये मेरी plant अभी शायद ये four months ऐसे हो चुकी है मेरे पास है बहुत चोटा plant है बहुत बढ़ा हो चुकी है अभी इसकी आप variation देख सकते हैं ये available है कही बढ़ भी इसको मिल जाते है नर्सारिस में and the last one is skin-dipsus pictus exotica और सेटिन पोठोस और ये जो है ये आप लोगों को पता है मैंने इस plant के बारे में एक फीडियो औरेडी बनाया है इसकी care के बारे में और इसकी propagation के बारे में अगर आपको जानना है इस plant के बारे में आप उस वीडियो को देख सकते है very beautiful plant my all time favorite plant so guys this is for today hope you like this video thanks for watching bye bye